रोज़ रोज़ के वही मुश्किल काम अगर आज हम कुछ ऐसे ट्रिक के साथ करें जो कि चुटकियों में हो जाए तो मज़ा ही आ जाए। Welcome back to Shweta kitchen and tips. तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाली है। पूरा वीडियो देखिएगा, पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहले ट्रिक आती है किचन से रिलेटेड। हमारे किचन में कप एक ऐसी चीज़ है जो बहुत ही ज़्यादा काम आती है और सबके किचन में होती ही होती है। तो कप जो होता है उसको आप क्या कीजिए, ये जो कप है हम पहले तो कुछ किचन में रखते हैं, कुछ हम स्टोर करके रखते हैं, लेकिन होता क्या है जब भी हम उसे निकालने जाते हैं तो एक कई बार होता ये है कि वो इधर उधर खिसकाने की वजह से या फिर यहाँ से वहाँ रखने के चक्कर में वो टूट जाता है। तो आज मैं आपको एक बहुत अच्छा तरीका बताऊंगी जिससे आप चाहे कप को घर में रखना हो आपको, चाहे किसी को देना हो, चाहे आपको शिफ्ट करना हो, आपका एक भी कप ना चिटकेगा ना टूटेगा। उसके लिए लेना है न्यूज़पेपर जो कि सबके घर में होता है, और एक पूरा पेपर लेना है यहाँ पर। तो सबसे पहले यहाँ पर एक पेपर लेके इसमें से हम चार टुकड़े करेंगे और टुकड़े थोड़े से बड़े-बड़े, देखिए इस तरीके से। तो ये बड़े साइज़ के मैंने चार टुकड़े यहाँ पर इसके फाड़ लिए हैं। अब हाथों में इसे रखना और हल्का सा दबाना है, बहुत ज़्यादा तेज़ी से मत दबाइएगा कि बिल्कुल छोटा-छोटा सा हो जाए। जैसे आप वीडियो में देख रही हैं बिल्कुल उसी तरीके से आपको यहाँ पर इसे तैयार कर लेना है। तो क्योंकि मैं चार कप से आपको ये आइडिया दे रही हूँ तो मैंने यहाँ पर ये चार टुकड़े पेपर के बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ पर देखिए मुट्ठी बांधेंगे तो ये आसानी से बन जाएगा, लेकिन बहुत ही छोटा सा मत कीजिएगा। अब एक एक कप लेना है और कप अच्छे से सुखा के लीजिएगा। उसके बाद में इस कप में एक एक करके आपको ये पेपर डालते जाना है। तो आपका कप चाहे जितना ही खर क्यों ना हो, मतलब कि एक होता है ना खर वाला कप आता है जो कि हल्का सा भी अगर धक्का लगे तो टूट जाता है, अगर वो कप भी होगा तो भी नहीं टूटेगा। और जैसे ही आप इसमें पेपर डालेंगे इसकी आवाज़ अपने आप चेंज हो जाएगी, मतलब जो खनक रहेगी ना वो काफ़ी कम हो जाती है। अब इसमें स्पेस बनाते हुए हम सारे ही कप को इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ कर लेंगे। देखिए इस तरीके से हल्का सा हम यहाँ साइड में प्रेस करेंगे तो अपने आप जगह बन जाएगी और सारे कप इस तरीके से रखेंगे हैंडल को अंदर डालते हुए। ये कप बिल्कुल भी हिलेंगे डुलेंगे नहीं। अब यहाँ पर लेना है न्यूज़पेपर। तो एक तो मैंने ऊपर वाला निकाल लिया था, अभी ये तीन पेपर है और तीनों पेपर, पेपर को इस तरीके से लेना है, मतलब ये थोड़ा मोटा होना चाहिए। अब जैसे आप वीडियो में देख पा रही हैं बिल्कुल इसी तरीके से आपको कप को लपेट देना है। तो ये मोटा हो जाएगा और कप में बिल्कुल भी स्पेस नहीं रहेगी, बिल्कुल भी जगह नहीं रहेगी, तो ना ही हिलेगा ना ही डोलेगा, तो कहाँ से टूटेगा। इस तरीके से इसमें मैंने रबर बैंड लगा दिया। आप चाहें तो धागा भी लगा सकते हैं, जिससे हम सिलाई वगैरह करते हैं ना, वो वाला धागा आप लगा सकते हैं। ये देखिए ये बहुत अच्छे से सिक्योर हो चुका है। ये आप चाहे बैग में रखिए, चाहे घर में रखिए, चाहे कबर्ड में रखिए, कहीं भी नहीं ये कप जो है टूटेगा। बहुत आसानी से आप इसे आराम से रख सकते हैं, चिटकने का डर बिल्कुल ही ख़त्म हो जाता है। तो उम्मीद है ये जो ट्रिक है आपको पसंद आई होगी, क्योंकि ये शिकायत सबके साथ होती है, कप हमने रखा हुआ है हम ये सोचते हैं और फिर जब लेने जाते हैं तो यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ रखने के चक्कर में टूट जाता है। तो अब ऐसा नहीं होगा।
अब देख लेते हैं अगली ट्रिक। तो अभी शुरू हो चुकी है ठंडी, और ठंडी में एक साथ तो रोटी बनती नहीं, अगर एक साथ बनती भी है तो वो शाम को, क्योंकि सब एक साथ खा लेते हैं। लेकिन सुबह में बच्चे स्कूल गए हैं, कोई देर से नहा रहा है, कोई जल्दी, कोई देर से खाता है मतलब, तो कई बार आपको तवा चढ़ाना पड़ता है। उस सिचुएशन में अगर हम तवे को ऐसे ही रख देते हैं तो कई बार इसमें चींटे, चींटी, कीड़े मकोड़े जो है चढ़ जाते हैं। फिर हमें तवे को धुलना पड़ता है और फिर उसके बाद हमें इसे चढ़ाना पड़ता है, जिससे कि तवा काफ़ी समय लेता है गर्म होने में, क्योंकि पानी सूखेगा या फिर आप टॉवेल से भी पोंछते हैं ना, तब भी तवा काफ़ी टाइम लेता है और बार बार तो घिसने जाएंगे नहीं, क्योंकि ठंडी है, ठंडी में वैसे भी हाथ बहुत दर्द होता है पानी से। तो तवा ठंडा कर लीजिए, उसके बाद आप ले लीजिए एक पॉलीथीन, साफ़ बिल्कुल पॉलीथीन होनी चाहिए, नहीं है तो आप उसे धुल दीजिए, धुल के सुखा लीजिए। और फिर जब तवा ठंडा हो जाए पूरी तरीके से तो आप पन्नी पहना के इसको इस तरीके से बांध दीजिए और फिर इसे रख दीजिए। फिर जब आपको रोटी बनानी हो तो इस पन्नी को खोलिए और आराम से रोटी बना लीजिए। फिर तवा ठंडा हो जाए तो फिर से रख दीजिए। दो तीन बार तो ये दिन में हो ही जाता है। और ये देख रहे हैं अच्छे से सिक्योर है, तो इसमें बिल्कुल भी कोई भी कीड़ा मकोड़ा नहीं जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, ये जो पन्नी है हम सबके घर में आती है, हम सब सामान लाते हैं और उसके उसके साथ में पन्नियाँ आती ही आती हैं। तो इस पन्नी का जो है ना काम भी बहुत लगता है, इसे हम फेंक भी नहीं सकते। तो एक ले लीजिए आप कोई भी डिब्बा और उस डिब्बे के ऊपर आप इस तरीके से एक एक करके पन्नी पहनाते जाइए, जैसे मैं पहना रही हूँ। जितनी भी पन्नी है सारी की सारी आप इसके ऊपर इस तरीके से पहना दीजिए। ये देखिए बहुत अच्छे से ये ऑर्गेनाइज हो गई और आपने देखा एक मिनट का भी टाइम नहीं लगा है। ये देखिए कितनी सारी फैली फैली सी दिख रही थी, लेकिन अभी बहुत ही कम स्पेस में ये आ गई हैं। अब यहाँ पर इसे रखने का एक छोटा सा तरीका बताती हूँ। ये देखिए, ये जो बॉटल होती है, तेल की बॉटल हो गई या फिर पानी की बॉटल हो गई, इस तरीके से आप कट कर लीजिए अच्छे तरीके से। आप चाहें तो इसे डेकोरेट भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो निचला हिस्सा है पन्नी का, जिधर पकड़ते हैं, उसको आप अच्छे से गट्ठर की तरह बना लीजिए और फिर इस जो बॉटल का कट करके हमने लिया था उसके अंदर आप डाल दीजिए। तो थोड़ा सा ऊपर की तरफ उठा दीजिएगा तो ये देखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा और आप इसे कहीं भी रखेंगे कोई भी दिक्कत नहीं होगी, कोई बहुत अटपटा नहीं लग रहा है, देखने में अच्छा लग रहा है, यूनिक सा लग रहा है। और जब भी आपको पन्नी का काम हो तो आप एक पन्नी आराम से ऊपर से निकाल लीजिए, नीचे हल्का सा जो है इसको पकड़ लीजिए, क्योंकि ये बॉटल हल्की होती है ना, जिसकी वजह से अगर आप एक निकालेंगे तो ये सारी की सारी उठाएगी। इसलिए हल्का सा अगर आप पकड़े रहेंगे तो बहुत आसानी से आप पन्नी को निकाल सकते हैं। और जो पन्नियाँ हैं उसको फिर से दबा के रख दीजिए। उम्मीद है ये ट्रिक्स आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार भरा सपोर्ट ज़रूर दीजिए। साथ में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए।